कहा है कि जो दौर चल रहा है उस दौर से बोलो, ये बहरों का इलाका है, जरा जोर से बोलो। और किसी ने कहा है कि जो तुमको कांटे बोए तुम उसको बो फूल, तुमको फूल के फूल हैं उसको है त्रिशूल। तो हमने उनके कांटों का और उनके जो कटीले तारों का और नुकीले कीलों का जवाब फूलों से दिया है। तो मैं कहना चाहूँगा कि कहा है कि जाओ जाकर ये संदेशा दे दो कोई अंबानी के यारों से, जाओ जाकर कोई ये संदेशा दे दो अंबानी के यारों से, अरे अपना हक हम छीन कर लेंगे दिल्ली के दरबारों से, अपना हक हम छीन कर लेंगे दिल्ली के दरबारों से।
नमस्कार दोस्तों, मैं SumitYadav Ghazipur Border में मौजूद हूं और The Tsunami अपने इस चैनल के जरिए आप लोगों तक सारी तस्वीरें किसान आंदोलन की और किसानों की तस्वीरें Ghazipur Border से पहुंचाने की लगातार कोशिश कर रहा हूं। और आज भी Ghazipur Border में मौजूद हूं। और मेरे अगर मैं अपने बाएं तरफ दाएं तरफ की बात करूं तो स्टेज, स्टेज से किसान नेता किसानों को संबोधित कर रहे हैं और अपने बाएं तरफ की बात करूं तो आगे मेरे 100 मीटर पर, 100-200 मीटर पर बैरिकेडिंग, ताकि किसान दिल्ली में प्रवेश ना कर पाएँ। और बैरिकेडिंग किस तरीके से, वो सारी चीज़ें आप लोगों ने तस्वीरें बैरिकेडिंग की देखी होंगी। और आज मेरे साथ मौजूद हैं, अ, इनसे बात करेंगे और समझेंगे कि ये कब से यहाँ पे मौजूद हैं, किसान आंदोलन कितना समझ पा रहे हैं और 80 दिन क्योंकि इस आंदोलन को हुए सरकार अड़ी हुई है और क्या आगे इनकी तैयारी, क्या आगे प्लानिंग, क्योंकि 18 तारीख का भी जिक्र, रेल रोको आंदोलन, 4 घंटे के लिए रेल, रेल रोकी जाएगी। तो सर पहले तो आप अपना नाम बताएं और कितने दिन से हैं यहाँ पे?
जी, मेरा नाम इमरान है, मैं उत्तर प्रदेश के सबसे पिछड़े इलाके बुंदेलखंड से हूँ। और अगर मैं बात करूँ यहाँ तो मैं पहले दिन से ही हूँ और मैंने इस आंदोलन में तमाम उतार चढ़ाव देखे हैं। इस आंदोलन में तमाम उतार चढ़ाव देखे, उसके बाद 28 जनवरी को 26 जनवरी आ, आ, जो ट्रैक्टर परेड निकली, उसके बाद 28 जनवरी को जो हुआ, उसके बाद लग रहा था कि आंदोलन जो है कुछ ही देर में समाप्त होने वाला है। तमाम टीवी चैनल के बड़े पत्रकारों ने जो सौघे स्वघोषित है जो ट्वीट कर दिया था कि ये जो आंदोलन है वो आज रात समाप्त हो जाएगा। लेकिन उसके बाद जो है जिस तरह से भारतीय किसान यूनियन के नेता चौधरी राकेश सिंह टिकैत की आंखों से आंसू निकले, वो भावुक हो गए और उसके बाद उनकी भावुक अपील के बाद जो है ये जो आंसू थे उनके ज्वालामुखी में तब्दील हो गए, जन क्रांति में तब्दील हो गए और ये पूरा आंदोलन जो है जन आंदोलन में तब्दील हो गया। अब आप जो है भीड़ देख सकते हैं और लगातार उस दिन के बाद जो है भीड़ लगातार बढ़ती जा रही है। अगर 10 लोग यहाँ से जाते हैं अपने खेती किसानी का काम करने के लिए तो वहाँ से वापस 15 लोग भी आ रहे हैं। ये लगातार जो है जारी है, आने जाने का सिलसिला जो है बादस्तूर जारी है।
चलिए, ये बात बहुत अहम है क्योंकि 26 जनवरी को जो कुछ भी हुआ उसके बाद स्थिति बहुत ख़राब हुई आंदोलन की। ये लगने लगा कि ये आंदोलन खत्म होने को है, सिमटने को है, लेकिन जब कि, अ, राकेश टिकैत का वो आह्वान, आह्वान कि गांव से किसान, गांव से किसान पानी लेकर आएगा क्योंकि उन्होंने पानी पीने से मना किया, और वो आंसू, सर आंसुओं का जो दौर चला, राकेश टिकैत रोए, सदन में प्रधानमंत्री मोदी रोए, गुलाम नबी आज़ाद के आंसू भी हमने देखे।
हम्म। हाँ।
क्या राकेश टिकैत के आंसू भी स्क्रिप्ट में थे क्या?
नहीं, देखिए आप जो है, अ, चौधरी राकेश सिंह, बिल्कुल, बिल्कुल।
क्योंकि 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 28 तारीख के बाद स्थिति इस तरीके से पलटी, पूरा माहौल बदल गया इतनी भीड़ आना, इतने लोग आना शुरू हुए, भीड़ शुरू हुई, तो क्या स्क्रिप्ट में था क्या कि राकेश टिकैत इस तरीके से काम करेंगे तो शायद हो जाए कि माहौल बदले आंदोलन का?
बिल्कुल बिल्कुल। एक हाँ भाई। आजा आजा आजा। एक बात बताइए, चौधरी राकेश सिंह टिकैत के आंसू की तुलना आप प्रधानमंत्री मोदी या योगी या गुलाम नबी आज़ाद के आंसू से बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, पहली बात। अब मैं बताता हूँ, चौधरी राकेश सिंह टिकैत की आंखों से जब आंसू निकलते हैं उसके बाद उनके आंसू जो है ज्वालामुखी में तब्दील हो जाते हैं, जन सैलाब में ये तब्दील हो जाते हैं। उसके बाद ये आप सैलाब देख रहे हैं, मोदी जी के आंसुओं ने क्या किया। मोदी जी जो है रो रहे हैं जिस तरह से चौधरी राकेश सिंह टिकैत रोए इस आंदोलन को बचाने के लिए, चौधरी राकेश सिंह टिकैत की आंखों से आंसू निकले इस जो है जो नब्बे करोड़ जो देश के किसान हैं उनको बचाने के लिए, चौधरी राकेश सिंह टिकैत के आंसू निकले इस आंदोलन को बचाने के लिए, इस जमीन को बचाने के लिए। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी के जो आंसू निकले वो अपनी कुर्सी के लिए और जो है अपने दोस्तों के लिए निकलते हैं। वो बताइए, 215 से अधिक किसानों की मौत हुई, क्या चौधरी जो है प्रधानमंत्री मोदी का एक भी आंसू निकला? एक भी बार जो है उन्होंने शोक श्रद्धांजलि अर्पित की, एक भी बार उनकी आंखों से एक आंसू निकला हो? 215 से अधिक किसानों की मौत हुई, देश के पालनहारों की, देश के जो है अन्नदाताओं की मौत हुई, तब तो वो नहीं रोए। लेकिन जब सदन से जो है चार राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो रहा था, मोदी जी भावुक हो जाते हैं। योगी जो 2007 में अपने जो है मुकदमे वापस हटवाने के लिए सदन में रोते हैं और जो दहाड़े मार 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 कर रोते हैं, तो ये राजनीतिक जो है लोगों के आंसुओं की तुलना आप जो है किसान नेताओं के आंसुओं से बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। ये पूरी तरह से बेमानी है। उनके आंसू पॉलिटिक्स वाले आंसू हैं और ये आंसू जो है किसानों के आंसू थे। इसमें आप देख सकते हैं कि कितने कितने चेंज हुआ और ये आंदोलन पूरी तरह से जन आंदोलन में तब्दील हुआ। उनके आंसुओं पर कोई आया, कोई उनको जो है आए मोदी जी के आंसू निकले या योगी जी के या गुलाम नबी आज़ाद के, तो राजनीतिक आंसू हैं, उनके आंसू की तुलना आप इनसे नहीं कर सकते हैं चौधरी राकेश सिंह टिकैत से। और उसके बाद आपने देखा होगा तमाम चीज़ें जो है उतार चढ़ाव देखा। उसके बाद देखा छब्बीस जनवरी के बाद जो चीज़ें हैं, ये कटीले तार नुकीले कीले लगाए गए और ड्रोन से लगातार निगरानी, तीन तीन राज्यों की पुलिस, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश जो है राज्य की पुलिस, रैपिड एक्शन फोर्स के जवान, तमाम जवान जो है आपने यहाँ पर तैनात किए। आप एक बात बताइए, ये कोई इंटरनेशनल बॉर्डर है? चाइना पाकिस्तान का बॉर्डर है, ये दिल्ली गाजीपुर का बॉर्डर है, एक राज्य से दूसरे राज्य को आपस में जोड़ने वाला बॉर्डर है। आपने इसे चाइना पाकिस्तान का बॉर्डर बना दिया। मैं कहना चाहता हूँ, शासन प्रशासन से, सरकार से कहना चाहता हूँ, सरकार ने अगर इतनी चाक चौबंद व्यवस्था जो दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर पर की है, अगर ये जो है चाइना के बॉर्डर पर की होती तो चाइना डोकलाम के अंदर, चाइना गलवान घाटी के अंदर घुस करके हमारे बाईस सैनिकों को शहीद ना करता और चाइना अरुणाचल प्रदेश के अंदर घुस करके गाँव ना बसाता। और अगर यही जो है सुरक्षा व्यवस्था आपने कल जो है चौदह फरवरी, चौदह फरवरी एक साल होने वाला है, हमारे देश के चवालीस जांबाज जो सैनिक पुलवामा हमले में शहीद हुए, अगर आपने जो है इतनी सुरक्षा व्यवस्था वहाँ की होती तो वो पुलवामा हमले में शहीद ना होते। ये तार जो है सुप्रीम कोर्ट ने सख्त आदेश है कि किसान अपने जो है खेतों में जानवरों को जो है रोकने के लिए नहीं लगा सकते, आपने इंसानों को, किसानों को रोकने के लिए तार लगाए हैं, उसके जवाब में हमने फूल लगाए हैं। आप देख सकते हैं किसान जो लगातार अहिंसक तरीके से, शांतिपूर्ण तरीके से पूरे प्रदर्शन कर रहे हैं। और किसी ने कहा है कि जो तुमको कांटे बोए तुम उसको वो फूल, तुमको फूल के फूल हैं उसको है त्रिशूल। तो हमने उनके कांटों का और उनके जो है कटीले तारों का और नुकीले कीलों का जवाब फूलों से दिया है। और जिस तरह से अगर ये हमें रोकने की बात कर रहे हैं तो मैं कहना चाहूँगा कि कहा है कि जाओ जाकर ये संदेशा दे दो कोई अंबानी के यारों से, जाओ जाकर कोई ये संदेशा दे दो अंबानी के यारों से, अरे अपना हक हम छीन कर लेंगे दिल्ली के दरबारों से, अपना हक हम छीन कर लेंगे दिल्ली के दरबारों से। और कहा है कि गेहूँ गेहूँ चावल दाल बाजरा पीली पीली सरसों से, अरे अपना तो गहरा नाता है जाने कितने बरसों से, और सूखे से भी लड़ते हैं और बारिश से भी लड़ते हैं, अरे हम किसान तो सरकारों की साजिश से भी लड़ते हैं, अरे हम किसान तो सरकारों की साजिश से भी लड़ते हैं, और ये पाँव नहीं ठहरेंगे अब तेरे नुकीले तारों से, ये किसान अब नहीं रुकेंगे पानी की बौछारों से, ये किसान अब नहीं रुकेंगे पानी की बौछारों से। अरे हम धरती का सीना चीरें अन्न की पैदावार करें, अरे हम धरती का सीना चीरें अन्न की पैदावार करें, और सदन में बैठे जालिम हम पर अत्याचार करें। हम जब तुझसे दुखड़ा रोते हैं फूटी तकदीरों का, तू रौब दिखाता है बंदूकों का जंजीरों का, यही सदाएँ गूंज रही हैं गलियों से चौबारों से, ये किसान अब नहीं रुकेंगे पानी की बौछारों से, ये किसान अब नहीं रुकेंगे पानी की बौछारों से। हम बंजर पर पैर जमाकर हरियाली ले आते हैं और खुद की किस्मत से लड़ते हैं खुशहाली ले आते हैं, और जो खुद को पूंजीपतियों का खुला हितैषी कहते हैं, हम ऐसे हर जालिम हुक्मरान की ऐसी तैसी कहते हैं। और धरती पुत्रों का यह संदेशा शहंशाह से कह देना, और मोदी से भी कह देना, और अमित शाह से कह देना, सरकारें हमसे होती हैं ना कि हम सरकारों से। ये किसान अब नहीं रुकेंगे पानी की बौछारों से, ये किसान अब नहीं रुकेंगे पानी की बौछारों से। तो जिस तरह से किसानों को रोकने की ये जो कवायद की जा रही है सरकार द्वारा, ये किसान रुकने वाले नहीं हैं। हम लोग अहिंसक तरीके से आंदोलन चलाते रहेंगे, शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन चलाते रहेंगे, क्योंकि हम महात्मा गांधी को मानने वाले हैं, ना कि हम गॉडसे को मानने वाले लोग हैं। हम महात्मा गांधी के बताए पद चिन्हों पर चलने वाले लोग हैं और हम महात्मा गांधी के बताए पद चिन्हों पर अहिंसक तरीके से, शांतिपूर्ण तरीके से पूरा प्रदर्शन करते रहेंगे। क्योंकि अगर किसी आंदोलन को आपको लंबा चलाना है तो वो आंदोलन आप समझ लीजिए कि वो शांतिपूर्ण और अहिंसक होना चाहिए, तभी वो आंदोलन जो है लंबा चलेगा। हम्म।
एक एक आखिरी सवाल कि क्योंकि 80 दिन हो चुके हैं सर, इसके बाद राकेश टिकैत ने भी अक्टूबर तक का आह्वान किया है, नतीजा कब तक निकलेगा?
जी पूछिए। हाँ। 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 बिल्कुल देखिए राकेश टिकैत जी ने जो कहा वो इस बेस पे कहा कि सरकार सुन नहीं रही है। सरकार लगातार जो अस्सी दिन हो गए हैं सरकार नहीं सुध ले रही है। उस वजह से कहा कि अक्टूबर तक भी हमें बैठना पड़े, क्योंकि फिर आगे चुनाव आ जाएंगे। अक्टूबर तक भी बैठना पड़े तो हम बैठेंगे, क्योंकि शायद चुनाव की वजह से ही सुन लें। लेकिन मैं बताता हूँ, कहा है कि जो दौर चल रहा है उस दौर से बोलो, ये बहरों का इलाका है, ज़रा जोर से बोलो। तो जो है रणनीति में बदलाव करना होगा, क्योंकि अगर इस तरह से हम बैठे रहेंगे, दो सौ पंद्रह से अधिक किसानों की मौत भी हुई है, कड़कड़ाती ठंड हमने अपने सर के ऊपर से निकाल दी है, और उसके बाद अब भीषण गर्मी भी पड़ने पड़ने वाली है। अगर हम बैठे रहेंगे सरकार नहीं सुनेगी, तो जो है चीज़ों में बदलाव करना होगा, रणनीति में बदलाव करना होगा। और जिस तरह से हमने उम्मीद लगाई थी इनसे, तो कहा है कि जिनसे थी उम्मीद की बनवाएंगे हमारा मजार, जिनसे थी उम्मीद की बनवाएंगे हमारा मजार, वो हमारी कब्र से ईंटें चुरा कर ले गए। ये वही मोदी जी हैं, दो, दो हज़ार उन्नीस में जो नारा था कि बहुत हुआ किसानों पर अत्याचार, अब की बार मोदी सरकार, वो मोदी सरकार नारा देने वाली है किसानों का जिस तरह से अत्याचार और शोषण कर रहे हैं। एक बात कहा है कि जिस तरह से इन्होंने कहा कि मुल्क लुट जाएगा, ये आसार नज़र आते हैं, अब हुकूमत में सब मक्कार नज़र आते हैं, मुल्क की आज़ादी में लुटा दी जाने हमने और गद्दारों को हम ही गद्दार नज़र आते हैं। ये लगातार जो है किसानों को कभी खालिस्तानी, कभी पाकिस्तानी, कभी आतंकी का प्रमाण पत्र बांटते हैं। ये बताएं संविधान का कौन सा आर्टिकल इनको जो है ये बांटने की आज़ादी देता है। जो सरकार अच्छे दिनों का वायदा करती थी, जो सरकार पंद्रह लाख का वायदा करती थी, वो सरकार कहा है कि कहाँ छुपा कर रख दूँ मैं अपने हिस्से की शराफत। देश में हर तरफ बेईमान खड़े हैं और क्या खूब तरक्की कर रहा है मेरा आप देश देखिए, वहाँ खेतों में अंबानी अडानी, सड़कों पर किसान खड़े हैं, सड़कों पर किसान खड़े हैं। तो ये वही सरकार है जो लगातार किसानों की आमदनी दुगनी करने की बात करती थी, आय दुगनी करने की बात करती थी, लेकिन आज किस तरह से किसानों की कमर तोड़ रही है, किस तरह से किसानों पर जो है वार किया जा रहा है, वो किसी से छुपा नहीं है। आप भी देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं लगातार जो है किस तरह से सरकार कहती थी कि हम प्रत्येक भारतीय खाते में पंद्रह लाख आएंगे, काला धन आएगा, काला धन भी आ गया, पंद्रह लाख नहीं आए। तो कहा कि पुराने हाल से बदतर सभी का हाल कर डाला, कभी कश्मीर कर डाला, कभी भोपाल कर डाला। वादा था मोदी जी का कि हर खाते में पंद्रह लाख आएंगे, अरे हम ही से हमारा सब कुछ छीन लिया, हर शख्स को कंगाल कर डाला। और अगर अच्छे दिन की बात करते थे तो कहा है कि मोहब्बत भाईचारे के दीवाने दिन ही लौटा दो, वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो। अगर मोदी जी अच्छे दिन हैं तो अंबानी अडानी को मुबारक हो, ऐसा करो मोदी जी पुराने दिन ही लौटा दो, हमारे पुराने दिन ही लौटा दो। तो यही, और अगर आपका कोई सवाल है तो आप पूछिए।
चलिए, बहुत बहुत सर धन्यवाद आपका बात करने, बात करने के लिए।
तमाम। हाँ।
एक, एक मिनट सर क्लोज। तो बहुत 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 धन्यवाद आपका बात करने के लिए। दोस्तों इसी के साथ ये मैं वीडियो ख़त्म करूंगा। मिलेंगे अगली वीडियो में और बात करेंगे और किसानों से और किसानों की बातें आप तक पहुंचाने की मैं कोशिश कर रहा हूं, लगातार कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों तक ये आंदोलन की बातें पहुंचें। तो मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।